अपने बालो को भी सुन्दर बना सकते हैं, अपनी तवचा को भी सुन्दर बना सकते हैं. इसके बारे में आपने काफी कुछ सुना होगा, तो आईए, मैं आपकी दोसले आपको बताओंगी आमर डॉयल यानी की बादाम के तेल के बारे में कुछ और बाते हैं. अगर आपकी ज्यादा ड्राइ स्किन है और कुछ भी लगाने से ड्राइनेस दूर नहीं होती है, तो आप आमर डॉयल यानी की बादाम के तेल को आजमा सकते हैं. बादाम के तेल से अपने चेहरे पर मसाज करने से आपको काफी फायदा महसूस होगा और ड्राइनेस भी दूर हो जाएगी. टिप नमबर टू, अगर आपके चहरे पर मुहासे हो गए हैं और उनके दाग रह गए हैं, तो आप बादाम के तेल से अपने चहरे पर मसाज कर सकते हैं, ऐसा करने से मुहासों के दाग धीरे-धीरे गायब हो जाते हैं टिप नमबर टू है, अगर आपके चहरे पर वक्त से पहले जुरिया दिखने लगी हैं, तो आप बादाम के तेल से अपने फेस पर मसाज कर सकते हैं, ऐसा करने से आपकी स्किन टाइट होगी और जुरिया भी हलकी पढ़नी शुरू हो जाएंगी कई लोगों में ये प्रॉब्लम पाई जाती है कि उन्हें अपना कॉंपलेक्शन अच्छा नहीं लगता, कईयों को लगता है कि वो गोरे नहीं हैं, अगर आप भी अपने कॉंपलेक्शन से साटिसपाइड नहीं है तो अपनी बॉड़ी पर और अपनी चहरे पर आप लगता हो रही है, तो आप अपनी स्किन पर आमर डॉयल याने की बादाम की तेल से मसाज कर सकते हैं, ऐसा करने से आपको ठंडक महसूस होगी साथ ही साथ जवन भी कम हो जाएगी टिप नमबर 6, डाक सर्कल्स को धूर करने के लिए अकसर नीप पूरी ना होने की वज़े से या फिर अनहेल्थी डायेट की वज़े से हमारी आपों की नीचे काले गटे याने की डाक सर्कल्स हो जाते हैं, उन्हें ठीक करने के लिए आप अपनी आपों के नीचे हलके से आमण डॉयल से मसाज कर सकते हैं ऐसा करने से कुछी दिनों में आपको फ़र्ख महसूस होगा नमबर सेवन फटे होटो को ठीक करने के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है आमण डॉयल अगर आपके होट फट रहे हैं तो अपने होटों पर हलके हाथों से आमन डॉयल से मसाज कीजिए ऐसा करने से फटे होट रिपैर हो जाएंगे साथ ही साथ आपके होट मुलायम भी बनेंगे So friends, ये थे आमन डॉयल यानि की बादाम के तेल के कुछ फायदे इनका लाव उठाएंगे और अपनी व्यूस को हमाय साथ शेर करें मेरी ब्यूटी और हैलसे रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए